हमारे यीशु मसीह ने, हमारे मसीह ने अच्छी अच्छी वस्तुएं ला करके, अनुग्रह और सच्चाई ला करके एक ही बार अपने ही लहू को उस होली ऑफ होलीज में, पवित्रों के पवित्र स्थान में चढ़ा दिया और अनंत काल का छुटकारा दिया है। He has given us the life and life eternal. आप सबों को जय मसीह की। पुराने नियम की पुस्तकों का सिलसिलेवार अध्ययन हम कर रहे हैं। उत्पत्ति की किताब का हमने अध्ययन किया और अब हम निर्गमन की पुस्तक की श्रृंखला में आगे बढ़ रहे हैं और उसी कड़ी में निर्गमन की पुस्तक उसके 25वें अध्याय पर हम बातचीत कर रहे हैं। मैं आज शुरू करना चाहता हूं नीति वचन से, उसका 16वां अध्याय, Proverbs chapter 16 and verse number 4, चौथे पद से। नीति वचन 16वां अध्याय और उसकी चौथी आयत, यहोवा ने सब वस्तुएं विशेष उद्देश्य के लिए बनाई हैं। यहोवा ने सब वस्तुएं विशेष उद्देश्य के लिए बनाई हैं। प्रॉब्लम यह है कि हम उन उद्देश्यों को छोड़ करके बाकी हर बात में उलझ जाते हैं। बाइबल हमको वार्न करती है, आओ सब उलझाने वाले पाप से। मित्रों, आपके हाथ में फोन है, वो फोन एक विशेष उद्देश्य के लिए बनाया गया है। अब आप उसको पीछे से खोल दे, उसकी बैटरी निकाल दे, कैमरा निकाल दे, इसमें कोई शक नहीं है, वो सारी चीजें उसमें हैं, लेकिन उसका उद्देश्य आपको इसलिए नहीं दिया गया कि आप उसको खोल करके उसके अंग अंग को निकाल करके और फिर कहे अरे ये फोन है, ये स्मार्टफोन है और इसका क्या मतलब हुआ, और इस मदरबोर्ड का क्या मतलब हुआ, इस सर्किट का क्या मतलब हुआ, और इस, अ, रिबन वायर का क्या मतलब हुआ, और इस, मित्रों, वो जो डिवाइस है, वो जो हाथ में आपके यंत्र है, वो एक विशेष उद्देश्य के लिए है। वो एक फोन है, वो एक वीडियो कैमरा, वो एक फोटो कैमरा, वो इंटरनेट को आप तक पहुंचाने का, ज्ञान को आप तक पहुंचाने का है। उसको बहुत डाइसेक्ट करने की, उसको खोल खाल करने की, उसको उधेड़ने की जरूरत नहीं है। आप उसका उद्देश्य समझिए। आप बोलेंगे आप ये बातें कर क्यों रहे हैं? बातें हम इसलिए कर रहे हैं कि निर्गमन की पुस्तक उसके 25वें अध्याय में हम एक बड़े महत्वपूर्ण विषय पर बात कर रहे हैं और वो है वाचा का सन्दूक।
प्रॉब्लम यह है कि जितने लोग से मैं बात कर रहा हूं सब वाचा के संदूक की बात कर रहे हैं। उसमें क्या था, वो कैसा था, उसको खोलिए, उसके अंदर क्या-क्या था, उस पर बातचीत की जाए। जी नहीं, यहोवा ने जितनी वस्तुएं बनाई हैं वो एक विशेष उद्देश्य के लिए बनाई हैं। जो वाचा का संदूक बनाया गया उसका एक विशेष उद्देश्य था, और वो विशेष उद्देश्य सिर्फ एक लाइन में पूरा होता है, और वो ये कि आप जो परमेश्वर का पुत्र आने वाला हमारा प्रभु यीशु मसीह, उसकी एक झलक शारीरिक रूप से, सांसारिक रूप से दिखाई दे। हमारी और आपकी खुशनसीबी यह है कि अब हम उस शारीरिक और सांसारिक वाचा के संदूक के युग में नहीं रहते हैं। जब वाचा का संदूक बनाने के लिए परमेश्वर ने बोला, हम उस युग में नहीं हैं, हम उससे बहुत आगे एक इतने खूबसूरत युग में हैं। मैं भी वहीं लेके आ रहा हूं आपको, जिसकी कल्पना उस युग के लोगों ने तो कभी की ही नहीं थी। उनके लिए तो वो बॉक्स, वो संदूक, वो आर्क ही अपने में बहुत कुछ था। लेकिन पौलुस ने उसको बहुत अच्छे तरीके से निभाया है, और वो इब्रानियों की पुस्तक, इब्रानियों की पुस्तक और उसके नौवें अध्याय में पाया जाता है। हिब्रू चैप्टर 9। मैं बहुत कुछ नहीं पढ़ना चाहता हूं। चौथी आयत से मेहरबानी से जरूर निकाल करके पढ़िए। इब्रानियों की पुस्तक नौवां अध्याय चौथी आयत। उसमें सोने की धूपदानी और चारों ओर सोने से मढ़ा हुआ वाचा का संदूक, और इसमें बहुत अच्छा मन्ना से भरा हुआ सोने का मर्तबान और हारून की छड़ी जिसमें फूल फल आ गए थे और वाचा की पटिया थी। कई लोगों को परेशानी यह है कि आप इन इन पर क्यों नहीं चर्चा कर रहे। आप सोने के मर्तबान जो मन्ना से भरा हुआ था, हारून की वो छड़ी जिसमें फूल और फल आ गए थे, और दस हुक्म या वाचा की वो पटियाँ थी, उनके बारे में क्यों नहीं बात कर रहे आप? मित्रों, हम इसलिए नहीं बात कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास वक्त नहीं है। क्या बोल रहे हैं आप? हम नहीं, पौलुस बोल रहा है, इब्रानियों की पुस्तक का लिखने वाला बोल रहा है। आगे सुनिए, उसके ऊपर दोनों तेजोमय करूब थे जो प्रायश्चित के ढकने पर छाया किए हुए थे। अब आगे सुनिए, यह मैंने नहीं लिखा है, मैं सिर्फ इस बात को आगे बढ़ा रहा हूं। इनका एक एक करके वर्णन करने का अभी अवसर नहीं है। यह है मेरी दलील। ये चीजें थी उसमें, लेकिन पौलुस कहता है कि इनका एक एक करने का वर्णन अभी नहीं है। इसलिए मुझसे आप ये उम्मीद मत कीजिए कि मैं पौलुस के आगे चला जाऊंगा। मैं परमेश्वर की इस पुस्तक में लिखी हुई बातों से मैं आगे बढ़ जाऊंगा। जी नहीं। अगर पौलुस कह रहा है कि अभी उसका समय नहीं, तो समय किस चीज का है? बात समझिए आप, हर चीज एक उद्देश्य के लिए, एक विशेष उद्देश्य के लिए, एक पर्पस के लिए बनाई गई। वाचा का सन्दूक एक पर्पस के लिए बनाया गया। और जैसा मैंने कहा कि हम उस युग में चूंकि नहीं रह रहे हैं, हम एक ऐसे युग में रह रहे हैं जो उस वाचा के संदूक को पूरा करते हुए कहीं बेहतर युग है। मैं पढ़ना चाहता हूं इब्रानियों की पुस्तक, उसका नौवां अध्याय और उसकी ग्यारहवीं आयत। क्यों आप हारून की छड़ी का जिक्र नहीं करना चाहते? क्यों आप मन्ना, सोने के मर्तबान जो मन्ना से भरा था, क्यों नहीं आप वाचा की पटिया का करना चाहते? आप एक एक करके इनका वर्णन क्यों नहीं कर रहे? आप तो निर्गमन की श्रृंखला चला रहे हैं। आप तो मित्रों, मैं निर्गमन की श्रृंखला, पुराने नियम की श्रृंखला, नए नियम के युग की बात करने के लिए चला रहा हूं। मैं चाहता हूं कि आप देखें कि उत्पत्ति में कैसे, निर्गमन में कैसे परमेश्वर थोड़ा थोड़ा करके हमारे और आपके लिए बातें कर रहा था। वो सांसारिक और शारीरिक रूप से जो छाया थी वो यीशु मसीह में पूरा होती है। और यही मेरा उद्देश्य है कि मैं आपको यीशु के बारे में बता सकूं, उसके चेहरे को दिखा सकूं, क्योंकि भविष्यद्वक्ता, पुराने नियम की सारी पुस्तकें हमारे यीशु में पूरी हो जाती है। हम ऐसे युग में रहते हैं। मैं पढ़ना चाहता हूं इब्रानियों की पुस्तक नौवां अध्याय ग्यारहवीं आयत। परंतु जब मसीह आने वाली अच्छी अच्छी आहा वस्तुओं का महायाजक होकर आया। जो वस्तुएं थी वो बहुत अच्छी नहीं थी, वो सब वाचा थी, वो सब व्यवस्था थी जो एक श्राप के रूप में थी। इसलिए पौलुस कह रहा है उन एक एक करके उनकी चर्चा नहीं करेंगे, हम अच्छी अच्छी वस्तुओं की चर्चा जो मसीह लेकर के आया है। क्यों आप पुराने नियम पर अटके हुए?
अरे तो आप तो श्रृंखला चला रहे, आप तो, मैं पुराने नियम से लेकर के नए नियम पर बात करना चाहता हूं। मेरा उद्देश्य यह है कि आप यीशु को देखें। मूसा और एलिय्याह लोप हो गए, ये मेरा प्रिय पुत्र है, इसकी सुनो। जी मूसा भी आए और एलिय्याह भी आए, और यही मेरा उद्देश्य है कि आप पुराने नियम में अपने यीशु को देखें। हजारों साल पहले किस तरीके से शारीरिक और सांसारिक रूप से हमारे यीशु को वहां पर दिखाया गया, क्योंकि उद्धार तो सिर्फ उसी के नाम से होगा, हर एक घुटना उसी के नाम पर टिकेगा। क्या आप खुश नहीं हैं कि आज आपको एक बेटा दिया गया है, प्रभुता उसके कांधों पर होगी, वो शांति का राजकुमार, परम प्रधान, अनंत काल का पिता। आप खुश नहीं है कि आप ऐसे युग में हैं जब आपके पास वचन देहधारी होकर के आया है और अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर के आया है। अच्छी अच्छी वस्तुओं का महायाजक होकर आया, तो उसने और भी बड़े और सिद्ध तंबू से होकर, जो हाथ का बनाया हुआ नहीं, अर्थात इस सृष्टि का नहीं, और बकरों और बछड़ों के लहू के द्वारा नहीं, पर अपने ही लहू के द्वारा एक ही बार पवित्र स्थान में प्रवेश किया और अनंत छुटकारा प्राप्त किया। मित्रों, जो संदूक था, वाचा का संदूक था, जो मूसा के समय था, जो उस वक्त बताया गया कि ऐसे ऐसे बनाना, वो अनंत काल की काल का छुटकारा नहीं था। साल में एक बार महायाजक बकरे और बछड़ों का लहू ले आकर के उस पर छिड़कता था, लेकिन पौलुस कहता है वो अच्छी अच्छी वस्तुएं लेकर के आया है, वो सच्चाई और अनुग्रह से परिपूर्ण होकर के आया है। We live in the time, we live in the era of grace and mercy. हम परमेश्वर के अनुग्रह और उसकी सच्चाई के युग में रहते हैं। मित्रों, मैं चाहता हूं कि आप वहां से शुरू करें, आप वहां पर देखें, लेकिन आप ये कहें, आहा हा, क्या बात है, हमारे यीशु मसीह ने, हमारे मसीह ने अच्छी अच्छी वस्तुएं ला करके, अनुग्रह और सच्चाई ला करके एक ही बार अपने ही लहू को उस होली ऑफ होलीज में, पवित्रों के पवित्र स्थान में चढ़ा दिया और अनंत काल का छुटकारा दिया है। तालियों के साथ प्रभु का धन्यवाद कीजिए और कहिए, प्रभु हमें साल भर का छुटकारा नहीं, हमें छह महीने का छुटकारा नहीं, एक दिन का छुटकारा नहीं, हमें अनंत छुटकारा आपने दिया है। He has given us the life and life eternal. यह है उस वाचा का उद्देश्य, वाचा के संदूक का उद्देश्य। आइए मेरे साथ थोड़ी देर, उसके बाद हम विदा लेंगे आपसे। निर्गमन की पुस्तक, उसका 25वां अध्याय आपको पढ़ना ही पड़ेगा, पुराना नियम पढ़ना पड़ेगा, यह जानना पड़ेगा कि हमारे परमेश्वर ने क्या खूबसूरत इंतजाम किया था और कैसे वाचा और व्यवस्था के, के अधीन रहने वाले लोग क्या क्या करते थे। और आज हमारे प्रभु ने अपने अनुग्रह के द्वारा, अपनी सच्चाई के द्वारा, वो स्वयं सत्य था, उस अनंत जीवन के द्वारा हमें अनंत छुटकारा दिया। आपके दिल में एक ऐसी खुशी हो जाएगी, एक ऐसी लगन हो जाएगी, आप कहेंगे अरे प्रभु, जो लोग बछड़े और बकरों का लहू चढ़ाते थे, आपने तो एक ही बार में हमारा अनंत छुटकारा कर दिया। हम तुझे छोड़ कहां जाएं, क्योंकि जीवन और अनंत जीवन की बातें तो तेरे पास है। एक बार जब आपको पिछला और अगला समझ में आ जाएगा, आपके दिल में खुदावंद के लिए ऐसी कशिश हो जाएगी, ऐसी मोहब्बत हो जाएगी जो छूटने की नहीं होगी। दुनिया की हर तकलीफें आप झेलने के लिए तैयार रहेंगे। चर्च आप आधे घंटे क्या एक घंटे पहले आने में आपको कोई गुरेज नहीं होगा। आप बोलेंगे यार प्रभु ने जिसने हमारे लिए इतना कुछ किया, एक बार अपना लहू चढ़ाया, एक बार अपना बलिदान दिया और मेरे को अनंत छुटकारा दिया, उसके लिए हम आधे एक घंटे पहले नहीं जा सकते हैं एक चैप्टर पढ़ने में। सुबह हड़बड़ दड़बड़ दुनिया की होती है, एक बार आप ठहर करके उसका कलाम पढ़ लीजिए, आपकी सारी हड़बड़ी, आपकी सारी गड़बड़ियां दूर हो जाएंगी, आपकी हड्डियां हृष्ट-पुष्ट रहेंगी अगर परमेश्वर का कलाम आपके अंदर भरा रहेगा तो। निर्गमन की पुस्तक उसका 25वां अध्याय, पिछली बार हमने बात की थी, आज मैं 22वीं आयत पर बात करके आपसे विदा लेना चाहता हूं। निर्गमन की पुस्तक 25वां अध्याय, 25th chapter of Exodus and verse number 22। मैं उसके ऊपर रहकर तुझसे मिला करूंगा। उद्देश्य सुनिए, उस वाचा के संदूक का उद्देश्य सुनिए, उसमें की जो वस्तुएं थीं उन सब का उद्देश्य सुनिए, उस पर जो करूब थे, जो प्रायश्चित किए हुए एक दूसरे के सामने अपने पंखों से अपने आप को ढाके हुए, उसका क्या उद्देश्य था? अब सुनिए उद्देश्य क्या है। मैं उसके ऊपर रहकर तुझसे मिला करूंगा और इस्राएलियों के लिए जितनी आज्ञाएं मुझको तुझे देनी होंगी उन सबों के विषय में प्रायश्चित के ढकने के ऊपर, ढकने की बात मत कीजिए, आप बात कीजिए उन आज्ञाओं की, उस मिलन की <laughs> जो हमारा प्रभु हमसे और आपसे करना चाहता है। उन सबों के विषय प्रायश्चित के ढकने के ऊपर से और उन कबो-, क-, करूबों के बीच में से जो साक्षी पत्र के संदूक पर होंगे, तुझसे वार्तालाप किया करूंगा। मेरा यही विषय है और मैं इसी पर खत्म करना चाहता हूं। ये पूरे संदूक का जो डिजाइन था, डेढ़ हाथ ऐसे, ढाई हाथ ऐसे, चोखे सोने का, और उसमें कड़ी लगाना, उसमें हैंडल लगाना, और उसमें ये ये चीजें रखना, इन सब का उद्देश्य जानते क्या था? मैं तुझसे वार्तालाप करना चाहता हूं।
दो एक बातें सुन लीजिए। मुझे मालूम है आप आतुर हो रहे हैं, अरे बहुत लंबा बोल रहे हैं, अरे बहुत ज्यादा बोल रहे हैं। जानते हैं क्यों? क्योंकि आप वार्तालाप नहीं करना चाहते, अपने प्रभु से बात नहीं करना चाहते। आप तो बिल्कुल आतुर हुए हैं, कब मीटिंग खत्म हो, कब ये संदेश खत्म हो, बाहर जाकर के फलाने से वार्तालाप करना, दिकाने से वार्तालाप करना, उनसे बात करना, उनसे ये करना है। कोई प्रभु से वार्तालाप नहीं करना चाहता। वार्तालाप के बारे में दो चार बात समझ लीजिए। नंबर एक, वार्तालाप में एक जन सुनता है और एक जन बोलता है। और वार्तालाप जब एक बड़े और छोटे के बीच में होती है तो छोटा सुनता है और बड़ा बोलता है। जब प्रिंसिपल और स्टूडेंट के बीच में या प्रिंसिपल और टीचर के बीच में वार्तालाप होती है तो प्रिंसिपल बोलता है, टीचर सुनता है। जब टीचर और स्टूडेंट के बीच में वार्तालाप होती है तो टीचर बोलता है और स्टूडेंट सुनता है। और जब प्रभु और मनुष्य के बीच में बात होना तो खामोशी रही है। वो परम प्रधान पवित्र है, वो he is an almighty God. हम मिट्टी हैं, हम मिट्टी ही रहेंगे, इसलिए उतना ही करिए जितना आपको सोहता है। सामुएल को समझ में आ गया, एक छोटे बच्चे को समझ में आ गया, कह कि तेरा दास सुनता है। You speak and I listen. हम लोग की प्रॉब्लम यह है कि दुआ जब हम करते हैं तो हम वार्तालाप नहीं करना चाहते। जबकि यीशु मसीह ने जब दुआ सिखाया, कहा कि अपनी कोठरी में जा, द्वार को बंद कर और अपने पिता से जो गुप्त में है बातें करना है। आज हम बात नहीं कर रहे, अपने ही बोले जा रहे, अपने ही बोले जा रहे, ये दे दीजिए, वो दे दीजिए, ये इसको चंगा कर दीजिए, उसको चंगा, जितनी पर्ची आती है हमारे पास, सबको चंगाई की याचना चाहिए, सबको कुछ ना कुछ चाहिए। परमेश्वर को क्या चाहिए कभी आपने सोचा है? परमेश्वर को आपने क्या दिया? कोई पर्ची नहीं आती है, बिशप साहब, भाई साहब मेरे लिए दुआ कीजिए कि मैं परमेश्वर को अपना दिल दे सकूं, मैं परमेश्वर को अपना वक्त दे सकूं, मैं परमेश्वर को अपना दशवांश दे सकूं। इस पर कोई बात नहीं होती। हमको ये दे दीजिए, हमको चंगाई दे दीजिए, हमको पास कर दीजिए, हमारी नौकरी लगवा दीजिए, सब चीज इस संसार में ही मिल जाए। और बाइबल कहती है, देखिए हम मसीही लोग हैं, we are different from the non Christians. आपको ये समझना पड़ेगा, वी सोर हाई, हम दूसरों से ऊंचा उड़ते हैं, हम उकाब की उड़ान उड़ते हैं। हमारी सोच में और दुनिया की सोच में आसमान जमीन का फर्क है।
वो बागे अदन में आता था, दिन के ठंडे समय बात करने के लिए वार्तालाप कर रहा है। आदम आदम क्यों दो बार कहना पड़ा? आदम क्यों नहीं वहाँ था? क्योंकि आदम सुनना नहीं चाह, मैं तेरी आवाज सुन करके डर गया था। आज परमेश्वर का कलाम पढ़ने और सुनने में आपको डर लगता है। दुनिया की गॉसिप, दुनिया की बातें रात रात भर हम कर सकते हैं, लेकिन खुदा का कलाम आधे घंटे 45 मिनट ज्यादा हो जाता है। यही उद्देश्य था उस ARK OF THE COVENANT का, यही उद्देश्य था। मैं वार्तालाप, क्योंकि तुमसे डायरेक्ट नहीं कर सकता, I have to have something. तुम तो इतने दूर हो गए हो, तुमने तो गुनाह करके अपने आप को नंगा कर लिया है, हमारी महिमा से रहित हो। आई हैव टू हैव एक बिचवई चाहिए। और इसीलिए बाइबल कहती है अगर हम में से कोई पाप करे तो हमारा एक बिचवई है, अर्थात यीशु मसीह। वो हमारे लिए वाचा का सन्दूक बन गया। जितनी चीजें वाचा के संदूक में थी, चाहे बाहर और चाहे भीतर, वो सब हमारे यीशु में निहित है। एक एक चीज उसके द्वारा उत्पन्न हुई है। वार्तालाप की एक और खूबी है, बोलता वही है जिसमें जान होती है। खामोशी तो मुर्दे की पहली पहचान होती है। आप कहेंगे अभी तो आप बोले कि चुप रह, जी चुप रहने का मतलब सुनिए, कम से कम हृदय से सुनिए, और अगर बोलना है तो बोलिए थैंक यू जीसस, प्रभु तेरा धन्यवाद हो। लिखा है कि तुम्हारे निवेदन हर बात में धन्यवाद के साथ प्रेषित किए जाए। आज दुनिया को थैंक्स करने में हमको हिचक नहीं होती, प्रभु को थैंक यू कहने में। यात्रा के लिए निकलते हैं, दुआ करा दीजिए, जब अच्छे से पहुँच गए अब कौन करे दुआ। थैंक्स की दुआ कोई नहीं कराता कि भाई अच्छे से आ गए। He wants to talk to you. एक और बात है, वार्तालाप में वार्तालाप उसी भाषा में की जा सकती है जिस भाषा में सुनने वाला बोलने वाले की बात समझ सकता है। आप कभी साउथ जाइए, दक्षिण हिंदुस्तान जाइए, तेलुगु चले जाइए, तमिल चले जाइए, कन्नड़ चले जाइए, वो क्या बोल रहा है आप समझ पाएंगे? सुन, सुन तो रहे हैं लेकिन समझ में नहीं आ रहा।
क्योंकि आपने वो लैंग्वेज नहीं सीखी। आप फेमिलियर, और लैंग्वेज कैसे सीखता है? जो सुनता है वो बोलता है। जब आप परमेश्वर का कलाम सुनते हैं तो वही बोलते हैं, वही समझ में आता है। आज परमेश्वर अपने कलाम के द्वारा आपसे बात कर रहा है, मगर आपको तो कलाम की लैंग्वेज ही नहीं समझ में आती। आपको व्हाट्सएप की लैंग्वेज समझ में आती है, आपको इंटरनेट की, आपको भैया की, दीदी की, भाभी की, सबकी लैंग्वेज समझ में आती है, केवल परमेश्वर के वचन की लैंग्वेज नहीं समझ आती। अरे ये समझ में नहीं आता, ये समझ कैसे समझ में आएगा? आपने सुनने में इतनी कमी की है। संडे स्कूल तो आप आए नहीं, अपने बच्चों को भेजा नहीं, नर्सरी में उनका दाखिला नहीं किया, वहीं से सुनना शुरू करते हैं वो। एक काम कीजिए, परमेश्वर का कलाम ऊंची आवाज से बोलना शुरू, पढ़ना शुरू कर दीजिए। जब आप पढ़ेंगे तो वही सुनेंगे और फिर वही बोलेंगे और फिर वही समझेंगे। फिर परमेश्वर जब अपने कलाम के द्वारा आपसे बात करेगा, इसके पहले वो बोले, आपको समझ में आ जाएगा। और वार्तालाप की एक और खूबी है कि जब अगला बोलता है तो वो चाहता है कि जो सुन रहा है वो उसका अनुसरण करे, उसके अनुसार चले। आज परमेश्वर का कलाम एक कान से सुने, दूसरे कान से निकल गया। बाइबल कहती है कि परमेश्वर के कलाम के केवल सुनने वाले नहीं, उस पर चलने वाले बनो। हमारा प्रभु आज बात करना चाहता है, वार्तालाप करना चाहता है। आप क्या बोलेंगे वो तो आपके मन की बात आपके मन में उत्पन्न होने से पहले ही जानता है। कभी खामोशी के साथ उसके साथ बैठिए और कहिए, प्रभु you speak, आप बोलिए। अभी ये आधा घंटा 45 मिनट जो हमने आपसे बात की, आप इसी में उकता गए, यही नहीं सुन पा रहे आप। अरे ये तो वीडियो चल रहा है, अरे वो तो सुन नहीं रहे, अरे वो तो जाने। ये मित्रों हमको नहीं जानना है, ये मेरे वचन नहीं है। Talk to God, talk to your father in heaven. आप उससे बात कीजिए और कहिए I want to listen to you. मैं चाहता हूं कि आप जो बोले हम वही करें। ये वाचा का सन्दूक, इसकी एक एक चीज पर बात करने का समय नहीं, क्योंकि मसीह अच्छी अच्छी वस्तुएं लेकर के आया है। अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर के उसने हमारे बीच में डेरा किया। एक और बड़ा तंबू, एक और बड़ी जगह, एक और पवित्रों का पवित्र स्थान उसने हमारे लिए तैयार किया और अपना लहू बहा करके जो बछड़े और बकरों के लहू से नहीं हो पाया, उसने अपना लहू बहा करके, एक गीत हम गाते हैं, बोलो जय मिलकर जय, उसकी एक अच्छी लाइन है, तेरी कुदरत की ये शान, खुद ही दाता खुद ही दान, पूरे कर मन के अरमान। वो खुद ही दाता है और खुद ही दान है, वो स्वयं बलिदान है और स्वयं ग्रहण करने वाला है। ये कुदरत की शान है मित्रों, हम और आप समझ नहीं पाएंगे इसको। इसीलिए आप बोलिए, हम सुन रहे हैं प्रभु जी। ये पादरी साहब क्या बोल रहे हैं, बिशप साहब क्या बोल रहे हैं, I don't care, I want you to speak to me. कभी सब कुछ बंद करके, किवाड़ को बंद करके, किवाड़ इसलिए बंद किया जाता है कि दूसरे की बातें ना सुनी जाए, दूसरे की आवाज अंदर ना आए। आपकी आवाज बाहर जाए चलेगा, दूसरे की आवाज अंदर ना आने पाए। आज बहुत से लोग आपसे बोल रहे हैं, आपकी मम्मी पापा भैया दीदी वाइफ हस्बैंड सब तो बोल रहे हैं, लेकिन सबका बोलना किसी काम का नहीं। फोन की घंटी बजती नहीं, पगला करके उठाते, जैसे पता नहीं कौन सी तो लॉटरी खुल गई, कौन तो बोल रहा है भैया आपका एक लाख रुपया मेरे पास पड़ा हुआ हम देना चाहते, कौन तो आपको क्या देना चाहता। अरे कभी इसको भी खोल लीजिए और कहिए कि मैं इसको अपने हृदय में रखना चाहता हूं। आज लोगों की बातें हृदय में रखे हुए, अरे आपने पिछले साल ये कहा था और आपने ऐसा प्रचार किया था और आपने ये बोला था, ये सब बहुत दिल में है। काश कि परमेश्वर का कलाम आपके दिल में भर जाए, तो फिर ये अंधकार की जो बातें, हम लोग की बातें अंधकार की बातें, जब ज्योति की बातें रहेंगे तो अंधकार की बातों की जगह ही नहीं होगी। फिर वो आपसे वार्तालाप करेगा। एक बार दिल से कहिए, कह कि तेरा दास सुन रहा है, कह कि तेरी दासी सुन रही है। अपने कान खोल के रखिए, आत्मिक कानों को खोल करके रखिए। आपका प्रभु आपसे बहुत बात करना चाहता है, क्योंकि उसने आपसे मोहब्बत की। जब प्यार होता है ना तो उमड़ता है, प्यार में बातें होती है, और उसका प्यार इतना निश्चल, इतना पवित्र है, वो आपसे पवित्रता की बातें करना चाहता है। वो बहुत कुछ, और याद रखिएगा मित्रों, वो जो भी बोलेगा ना वो आशीष का कारण होगा। उसके मुंह से, उसकी जबान से जो भी निकलेगा ना वो आशीष का कारण ही होगा। वो चंगाई ही होगी, वो प्रॉस्पेरिटी ही होगी, वो आपके बच्चों के लिए आशीष ही रहेगी। वो सफल होंगे, दुनिया में भी सफल होंगे, आत्मिक रूप से भी सफल होंगे। बोलने दीजिए उसको, बोलने दीजिए। बोलिए हम, हम नहीं बोलेंगे भाई, यू स्पीक, आप बोलिए, हम सुन रहे हैं, क्योंकि आपका बोलना तो चोखे सोने से भी बेहतर है। प्रभु आप सबको बड़ी आशीष दे, मुझको नहीं प्रभु को सुनिएगा, बड़ी आशीष मिलेगी। जय मसीह।